नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point channel में स्वागत है। दोस्तों, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल में जो वैकेंसी निकली थी उसका एग्ज़ाम डेट आ गया है। एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल का जो एग्ज़ाम डेट है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर जारी कर दिया गया है। पूरा शेड्यूल बता दिया गया है किस माह में आपका एग्ज़ाम होगा और किस किस डेट को आपका एग्ज़ाम होगा और किस शहर में आपका एग्ज़ाम होगा, यहाँ पर बता दिया गया है। प्री Admit Card जारी कर दिया गया है। मेन Admit Card एग्ज़ाम से दो दिन पहले ही आप डाउनलोड कर पाएंगे। जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा उससे दो दिन पहले आप अपना पूरा Admit Card download कर सकते हैं। अभी केवल आप एग्ज़ाम डेट देख सकते हैं, किस डेट को आपका एग्ज़ाम है, और साथ में exam city आप देख सकते हैं किस शहर में आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर दोस्तों पूरा एग्ज़ाम का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो चलिए सभी के लिए यहाँ पर देख लेते हैं, प्रिंसिपल, tgt, pgt सभी के लिए एग्ज़ाम डेट यहाँ पर देख लेते हैं कब कब आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहले प्रिंसिपल की बात कर लेते हैं। तो प्रिंसिपल के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था उनका एग्ज़ाम 16 दिसंबर 2023 मॉर्निंग में होगा। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑफलाइन मोड पर एग्ज़ाम होगा, ओएमआर सीट बेस्ड होगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ओएमआर बेस्ड होगा, ऑफलाइन मोड पर होगा, सभी का एग्जाम ऑफलाइन मोड पर ही होगा। प्रिंसिपल के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था उनका एग्जाम 16/12/2023 मॉर्निंग में होगा, सुबह के टाइम में होगा। ठीक है, और पीजीटी के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है उनका एग्जाम दोस्तों 16/12/2023 को ही होगा, लेकिन इवनिंग टाइम में, शाम को एग्जाम होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, प्रिंसिपल पीजीटी दोनों का एग्जाम 16 दिसंबर 2023 को होगा। फर्स्ट मीटिंग प्रिंसिपल का होगा मॉर्निंग टाइम में, और पीजीटी का सेकंड मीटिंग होगा शाम के समय में। हॉस्टल वार्डन की बात करें दोस्तों तो हॉस्टल हॉस्टल वार्डन के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था इनका एग्जाम 17 तारीख को होगा, 17 दिसंबर 2023 मॉर्निंग में होगा। ठीक है, और jsa jsa के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था उनका एग्जाम 17 दिसंबर 2023 को होगा इवनिंग के समय में। ठीक है, 17 दिसंबर 2023 को शाम को होगा jsa का एग्जाम। हॉस्टल वार्डन का जो एग्जाम है ये 17 दिसंबर को सुबह के टाइम में होगा। lab attendant की बात करें तो lab attendant के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था उनका एग्जाम 23 दिसंबर 2023 मॉर्निंग में होगा। 23 दिसंबर 2023 को lab attendant का एग्जाम होगा सुबह के टाइम में। और टीजीटी के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था इनका एग्जाम 23 दिसंबर 2023 को ही होगा, लेकिन इवनिंग के टाइम में होगा, शाम के समय में होगा। ठीक है, दूसरी मीटिंग में टीजीटी का एग्जाम होगा 23 दिसंबर 2023 को। lab attendant और टीजीटी दोनों एक ही दिन होगा, 23 दिसंबर को। फर्स्ट मीटिंग में lab attendant का होगा, सेकंड मीटिंग में टीजीटी का होगा।
टीजीटी मिसलेनियस की बात करें तो इनका एग्ज़ाम दोस्तों 24 दिसंबर 2023 मॉर्निंग में होगा और अकाउंटेंट का एग्ज़ाम 24 बारह 2023 इवनिंग में होगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है। प्रिंसिपल और पीजीटी का एग्ज़ाम 16 तारीख को होगा। ठीक है, हॉस्टल वार्डन का एग्ज़ाम और jsa का एग्ज़ाम 17 तारीख को होगा, 17 दिसंबर 2023। lab attendant और टीजीटी का 23 दिसंबर 2023 को होगा और टीजीटी मिसलेनियस और अकाउंटेंट का 24 दिसंबर 2023 को होगा। ठीक है, फर्स्ट मीटिंग सेकंड मीटिंग इस तरह से डिवाइड करके यहाँ पर एग्जाम हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको बता दिया गया है। अब यहाँ पर आप लोग अपना सिटी कैसे देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग नीचे देखेंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा प्रिंसिपल के लिए और पीजीटी के लिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रिंसिपल के लिए एग्जामिनेशन सिटी आपको देखना है तो यहाँ पर इस लिंक पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और पीजीटी के लिए इस लिंक पर क्लिक करना पड़ेगा। ये लिंक आपको कहाँ से मिलेगा, ये इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा, emrs ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, और नॉन टीचिंग के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और टीजीटी के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा अपना exam city देखने के लिए। ठीक है, हॉस्टल वार्डन के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर भरना है और इसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर भरना है और सिक्योरिटी पिन यहाँ पर आपको भरना है और इसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। इसके बाद आपका जो exam city है, एग्ज़ाम डेट है, आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, तो आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए। दिसंबर में आपका एग्ज़ाम है, अभी आपके पास समय है, एक माह का समय है लगभग। और कुछ पदों के लिए जैसे कि यहाँ पर आप 16 तारीख से ही आपका एग्ज़ाम है तो एक माह से कम ही समय आपके पास है, तो आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए। तो ये महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए है। इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो को दोस्तों यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।